लास्ट वीडियो में हमने कवर किया था कि एलिमेंट्स ऑफ आर्ट क्या होते हैं, पर उनको यूज कैसे करना है, उनको यूज करने के क्या क्या मेथड्स हैं। हाय गाइस, मेरा नाम है तरुण और आज के इस वीडियो में principles of design, balance, harmony, contrast, gradation, dominance, unity और repetition. तो ये होते हैं हमारे principles of design. इसमें सबसे पहला है balance. balance का मतलब क्या होता है? स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी, इसको एक सीसॉ के एग्जांपल से समझते हैं। तो ये एक सीसॉ है। अब हमारे पास कुछ शेप्स हैं, मान लेते हैं ट्रायंगल, स्क्वायर। तो अगर हम इनमें से कोई भी एक शेप उठा के इस साइड प्लेस कर देते हैं, लाइक सर्कल को हमने इस साइड प्लेस कर दिया, तो अब हमें इस साइड कितने बड़े साइज के और कितने अमाउंट में एलिमेंट रखने पड़ेंगे सर्कल, ट्रायंगल या स्क्वायर में से, जो ये सीसॉ बैलेंस्ड हो जाए। बस इसी को balance कहते हैं। सिमिलरली अगर एक आर्ट वर्क है और मान लेते हैं हम उसे हाफ में डिवाइड करते हैं, जस्ट लाइक अ सीसॉ, ठीक है। तो अगर तुम्हारा कुछ यहाँ पे एलिमेंट्स रखे हैं, मान लेते हैं तुमने यहाँ पे कुछ अपना सब्जेक्ट बनाया, तो उस सब्जेक्ट को दूसरे एलिमेंट्स का यूज करके तुम इस आर्टवर्क को कैसे balance करोगे, like line, shape, form, colour, texture, value का यूज करके इस साइड कैसे प्लेस करोगे कि ये balance हो जाए, मतलब इधर का विजुअल वेट और इधर का विजुअल वेट इक्वल हो जाए, इसे ही हम balance कहते हैं। नेक्स्ट प्रिंसिपल है harmony. harmony का मतलब क्या होता है? कोई दो या उससे ज्यादा एलिमेंट एक दूसरे के साथ कितनी आसानी से एग्जिस्ट कर रहे हैं, मतलब वो दोनों कितने सिमिलर हैं। लाइक सर्कल एक ओवल से सिमिलर है, लेकिन ये सिमिलर किससे नहीं है? एंगुलर शेप से। तो इसका मतलब सिग्निफिकेंस क्या है harmony का? देखो, harmony जितनी अच्छी होगी ना तुम्हारी पेंटिंग में, तुम्हारी पेंटिंग उतनी अच्छी अपीयर होगी। harmony से तुम एक चीज और कर सकते हो, contrast. लाइक तुम्हारे एंगुलर शेप्स एक साथ लगे हुए हैं और बीच में एक कर्व्ड शेप आ जाता है, तो यहाँ पे harmony ब्रेक हो गई। लेकिन क्या है इसमें ज्यादा सबसे ज्यादा अपीयर या फिर सबसे ज्यादा आई कैचिंग एलिमेंट कौन सा लग रहा है? सिमिलरली harmony को तुम और भी एलिमेंट्स में यूज कर सकते हो, लाइक कलर्स हो गई, लाइंस हो गई, फॉर्म्स हो गई। कलर्स में जैसे रेड, येलो, ऑरेंज एक दूसरे के एडजेसेंट होते हैं तो उनमें काफी harmony है, मतलब वो वार्म्स कलर है इसलिए भी सेम फैमिली से बिलोंग करते हैं। लाइंस हो गई, straight line, straight line, straight line, curved lines, curved line, curved lines, like curved line में ऐसे हो गई, ऐसे हो गई। थर्ड प्रिंसिपल है gradation. gradation का मतलब क्या होता है? Gradual change from one thing to another. Like कभी तुमने देखा होगा कि कोई लाइट दूर से आ रही है तो जहां पे होगी वहां पे वो सबसे ज्यादा ब्राइट होगी, थोड़ी और आगे आएगी तो थोड़ी लेस ब्राइट होगी, और आते आते वो धीमे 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 कम होती चली जाएगी। लाइक एक लाइन है, लाइन का ये शेप कह लो, ट्रायंगल, यहाँ पे इसकी थिकनेस ज़्यादा है और यहाँ पे आते आते बिल्कुल कम हो गई है, तो ये ग्रेजुअल चेंज है, इसी को हम लोग gradation कहते हैं। ये और भी एलिमेंट्स में अप्लाई होता है, लाइक वैल्यूज में, कलर्स में। इसका यूज हम लोग एंड में देखेंगे। नेक्स्ट प्रिंसिपल है repetition. repetition का मतलब होता है रिपीट करना। अब रिपीट एलिमेंट्स को हम लोग दो तरीके से कर सकते हैं, अल्टरनेट करके और वेरिएट करके। तो मान लेते हैं अगर हमारे पास एक ट्री है, तो अगर हमें इसे अल्टरनेशन करके repetition करना होगा तो हम कैसे करेंगे? सिंपली एक साइड बाय इसे बनाया, एक साइड बाय इसे बनाया, एक साइड ऐसे बनाया, एक साइड ऐसे बनाया। तो सिंपली ये अल्टरनेट कर दिया, मतलब क्या, इनका डायरेक्शन हम लोगों ने अल्टरनेट कर दिया या इन्हें फ्लिप कर दिया। अब अगर हमें वेरिएट करना होगा तो वेरिएट में हम लोग कई सारी चीजें कर सकते हैं, जैसे उसका साइज बदल देना, उसकी वैल्यू बदल देना। तो अगर ये ट्री है तो अगर हमने इसको एक ट्री को इतना बड़ा बना दिया, दूसरा ट्री ऐसे कर दिया, तीसरा ट्री लंबा बना दिया थोड़ा सा, और बीच में छोटे छोटे ट्रीज बना दिए। तो ये होता है वेरिएशन के साथ रिपीट करना। तो अब तुम repetition का यूज कैसे भी कर सकते हो, बस ये दो चीजें ध्यान रखो। ओके, तो फिफ्थ प्रिंसिपल है contrast. contrast का यूज हम लोग डिफरेंशिएट करने के लिए कर सकते हैं या फोकस क्रिएट करने के लिए कर सकते हैं। अब किसी भी एलिमेंट में कर सकते हैं, like lines, shapes, colour, texture, ये चार हमारे एलिमेंट है। अब लाइंस में कैसे हम लोग contrast को क्रिएट करेंगे, लाइक हमारे पास हॉरिजॉन्टल लाइंस है और एक वर्टिकल लाइन खींच दी, तो क्या हो गया, इसका जस्ट कॉम्प्लीमेंट्री हो गया, तो ये contrast में आ गया। शेप्स हो गए, शेप्स में मान लेते हैं हम लोग एंगुलर शेप्स का यूज कर रहे हैं, लेकिन अगर यहीं इनके बीच में हमारे पास एक कर्व्ड शेप आ जाए तो क्या होता है, ये इन सबके कॉम्प्लीमेंट्री है, एंगुलर कर्व्ड, तो यहाँ पे contrast आ गया। कलर्स में हमने मान लेते हैं रेड के एडजेसेंट वाले कलर्स ले लिए, लाइक रेड, ऑरेंज और येलो। अब इन तीनों का ऑलमोस्ट कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं ग्रीन के शेड्स, तो हमने बीच में ग्रीन शेड लगा दिया। लाइक ये ऑब्जेक्ट था, यहाँ रेड, ऑरेंज, येलो था और यहाँ पे हमने ग्रीन लगा दिया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्रिएट contrast. टेक्सचर में मान लेते हैं हमारे पास पूरा पेपर सॉफ्ट है और वहीं पे हमने एक सैंड पेपर का यूज करके इसे यहां पर से थोड़ा सा घिस दिया तो यहाँ पे हो गया ये रफ। तो सिक्स प्रिंसिपल है dominance. dominance का मतलब होता है प्रभाव या प्रबलता, या इंग्लिश में कह लो तो इम्पैक्ट। किसका इम्पैक्ट ज्यादा है। अब कोई भी एलिमेंट को ले लेते हैं, मान लेते हैं शेप्स, तो हमने शेप्स में सर्कल ट्रायंगल ले लिया। अगर हमारा ये आर्टवर्क है, मतलब आर्टवर्क क्या, ये स्पेस है। अब अगर हमने इसमें एक सर्कल बना दिया तो यहाँ पे कौन डोमिनेट कर रहा है, अभी सर्कल डोमिनेट कर रहा है। छोटे छोटे ट्रायंगल बनाने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा, यहाँ पे अभी भी सर्कल डोमिनेट कर रहा है। लेकिन अगर अभी हम यहाँ पे इतना बड़ा ट्रायंगल बना दें और इन ट्रायंगल्स को कलर कर दें ब्लैक, तो अब यहाँ पे क्या डोमिनेट करने लगा, एकदम से यहाँ पे देखोगे तुम कि ट्रायंगल डोमिनेट करने लगा। तो इसका यूज क्या होता है, बेसिकली इसका यूज ये होता है कि किसी चीज को डिफ्रेंशिएट करना या वहां पे फोकस लाना। मान लेते हैं इसके अराउंड अब हम लोग सर्कल को ज्यादा डार्क कर देते हैं, 2-3 सर्कल और बना देते हैं। अब यहाँ पे क्या डोमिनेट करने लग गया, सर्कल्स। तो इस तरह से dominance का यूज किया जाता है। सो unity, unity का मतलब होता है art work should appear as a complete unit, मतलब उसके एलिमेंट्स एक दूसरे से रिलेट करने चाहिए। अब unity हम लोग कई तरीके से मतलब एलिमेंट्स को रिलेट करा सकते हैं, ऑब्लिकली, वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली। तो ऑब्लिकली में क्या होता है, मान लेते हैं हमारे पास दो हट हैं और ये हमारी स्पेस थी, हमने जिसमें दो हट बना दी। तो अभी हट हमारी ऑब्लिकली रिलेट कर रही है, कैसे, एक हट यहाँ पे है तो दूसरा पेज के यहाँ पे, एक डायगोनल पे। तो ये काफी डायनामिक होती है, इसलिए इसे सबसे बेस्ट तरीका माना जाता है यूनाइट करने का। इसके बाद आता है हमारा वर्टिकल। वर्टिकल को हर कॉस्ट पे अवॉइड करना चाहिए। क्यों? सो ये हमारा आर्टवर्क है और ये हमारी वर्टिकल unity. क्यों इसमें डायनामिक नहीं है, मतलब ये इसमें क्या, ये बिल्कुल डायनामिक नहीं है, इसलिए इसको अवॉइड करना चाहिए करना। नेक्स्ट है हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल unity एक बार वर्क कर जाती है, लेकिन ऑब्लिकली करो तो उतना बेटर है। जरूरी नहीं है ऐसे, इस डायगोनल पे भी कर सकते हो, थोड़ा सा ऐसे भी हो सकता है, उतना फर्क नहीं, लेकिन वर्टिकली अवॉइड करो बिल्कुल और हॉरिजॉन्टली चल जाता है। क्योंकि वर्टिकली तुमने अक्सर देखा होगा, एक चीज और होती है कि वर्टिकली तुमने जल्दी नेचुरल नेचर में भी नहीं देखी होगी या मैन मेड भी नहीं देखी होगी कि एक हट के ऊपर दूसरी हट बन रखी है। चाहो तो तुम कई सारी फोटोज भी क्लिक करके देख लेना, सबसे बेटर फोटो लगेगी वो यही लगेगी, उसके बाद जो बेटर लगेगी वो ये लगेगी, और उसके बाद जो लगेगी वो ये लगेगी। सो ये थी हमारी unity. ओके, तो ये है हमारे principles of design. अब हमारा ये वर्किंग स्पेस है, ठीक है। अब तुमको हर एक प्रिंसिपल का यूज करके दिखाते हैं। मान लेते हैं हमारे पास balance क्रिएट करना है, तो हमने सबसे पहले अपना सब्जेक्ट ड्रॉ किया।
एक हट को। अब अगर देखें तो balance जो है वो यहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा है, क्या मतलब यहाँ पे balance सीसॉ के एग्जाम्पल से जब हमने देखा तो इधर को वेट पुट करना है, क्यों? क्योंकि इधर वेट ज़्यादा हो गया, वरना आर्टवर्क इधर को गिर रहा है। तो अब हम किसी भी प्रिंसिपल का यूज़ करके इधर वेट पुट कर सकते हैं। तो हमने कहा कि चलो एक एलिमेंट पुट करके ही इसको क्या कहते हैं balance कर लेते हैं। तो हमने एक एलिमेंट यहाँ पे रख दिया जो हल्का सा डार्क है, साइज में छोटा है। क्या यूज किया हमने? Oblique unity. तो हमारे दो यूज हो चुके हैं। अब harmony भी आ गई इसी में, क्यों? क्योंकि हट के शेप सिमिलर हैं। contrast, अब इसमें contrast कैसे क्रिएट कर सकते हैं? मतलब ये सारे तो कर्व्ड शेप्स, सॉरी ये सारे तो एंगुलर शेप्स है, इसमें हम लोग कर्व्ड शेप को इंट्रोड्यूस करेंगे। हमने एक ट्री इंट्रोड्यूस कर दिया जो राउंड है, तो हमारा contrast हो गया। अब फिर से हमने देखा कि इधर वेट और ज्यादा हो गया, तो अब हम कौन सा gradation का यूज करके यहां पर डार्क टू लाइट कर देंगे। तो क्या हुआ, वापस से वेट बैलेंस्ड हो गया, gradation का भी यूज हो गया। अब हमें इसमें डोमिनेट क्या कर रहा है? डोमिनेट हमारे एंगुलर शेप्स कर रहे हैं, पहले से ही डोमिनेट कर रहे हैं वो। क्यों? क्योंकि कर्व शेप्स दो हैं, 1 2 3 4, एंगुलर शेप्स 4 हैं, तो ये पहले से ही डोमिनेट कर रहा है। तो इस तरह से हम लोग principles of design का यूज करते हैं।
सो ये थे कुछ principles of design जिनका यूज करके हम एलिमेंट्स को अरेंज करते हैं। अब इसमें बहुत ज़्यादा दिमाग ना लगाना, बस अप्रोक्सीमेशन का यूज करना होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कवर करेंगे कॉम्पोजिशन को। तब तक के लिए keep learning, see you in the next video, bye bye.